जय माँ काली दोस्तों, नमस्कार। कैसे हो आप सभी? उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे, खुश होंगे और स्वस्थ होंगे। माता काली और बाबा भैरवनाथ की कृपा आप सभी पर बनी रहे। माँ आप सभी के अंधन के भंडारे बढ़ती रहे। आप सभी हमेशा खुश रहें और परिवार सहित व्यस्त रहे, यही मेरी माँ से कामना है। आज मैं आपके लिए एक और महत्वपूर्ण जानकारी लेकर के आई हूँ, जिसमें मैं आज आपको बताने वाली हूँ कि माता काली की अगर हम घर में पूजा करते हैं तो क्या होता है हमारे साथ, और माता काली की पूजा करने के बाद हमारे घर में दिक्कतें परेशानियाँ क्यों आने लगती हैं, क्यों घर में लड़ाई झगड़े शुरू हो जाते हैं, ऐसी कौन सी हम गलतियाँ कर देते हैं माता काली की पूजा में जिसमें हमारे साथ में ऐसा होता है। तो यही सारी जानकारी मैं आज की वीडियो में आपको देने वाली हूँ। तो वीडियो का अंत तक पूरा देखें, इसके बिल्कुल भी ना करें ताकि कोई भी महत्वपूर्ण पॉइंट आपसे छूट ना पाए। और साथ ही अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाले बटन को दबा दीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास में पहुँच सके। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। देखिए, सबसे पहली बात तो ये होती है कि जब भी हम माता काली की पूजा घर में करते हैं तो उससे पहले हम माँ की जो है प्रतिमा का प्रतिमा का चयन अच्छे से नहीं कर पाते हैं, जिसका कारण ये होता है कि हमारी पूजा जो है नहीं स्वीकार होती है। कुछ भी हमारी पूजा का लगता नहीं है कोई भी हिस्सा। जैसे कि प्रतिमा का मतलब क्या, जैसे माँ की प्रतिमा जब हम चयन करते हैं तो कुछ लोग क्या है माँ की फोटो की पूजा करने लगते हैं, माँ की फोटो की पूजा करते हैं। फोटो की पूजा अगर माँ की करते हैं, जैसे इस प्रकार से मेरे पीछे जो तस्वीर लगी हुई है, इस प्रकार से अगर किसी तस्वीर या पेंटिंग की आप माँ की पूजा करने लगते हैं तो वो पूजा आपकी स्वीकार नहीं होती, ना ही माँ पूजा लेती, क्योंकि तस्वीर कभी प्राण प्रतिष्ठित नहीं होती है, तस्वीर में कभी प्राण नहीं पड़ते हैं। इसीलिए माँ की प्रतिमा लेनी पड़ती है। माँ की मूर्ति लो, छोटी लो, लेकिन माँ की मूर्ति लो। अगर माँ को जागृत स्थिति में अपने घर में रखना चाहते हैं तो उनकी मूर्ति लो। तो आप जो पूजा करेंगे, जो बोलेंगे, वो माँ सुनेगी। तस्वीर में माँ नहीं सुनती। दूसरा, तस्वीर में हमारी पूजा भी स्वीकार नहीं होती है। तो यहाँ पर एक गलती हम यहाँ ये करते हैं। दूसरी चीज, आप जब भी माता की फोटो लो या माँ की कोई तस्वीर लो तो उनकी सौम्य रूप की फोटो लो, जितनी अच्छी से अच्छी हो सके उतनी अच्छी से अच्छी फोटो लो, लेकिन सौम्य रूप की लो। माँ के विकराल स्वरूप की फोटो की कभी पूजा नहीं करनी चाहिए। कुछ लोग माँ के दस भुजाओं वाले हाथों की पूजा घर में करते हैं, तो गृहस्थ जीवन में माँ के दस भुजाओं वाले हाथों की पूजा आपको नहीं करनी है। दस भुजाओं वाली प्रतिमा की फोटो जो है उसकी आपको सेवा नहीं करनी होती। ये माँ का विकराल रूप होता है। दस भुजाओं वाली जो माँ की प्रतिमा होती है ये माँ का विकराल स्वरूप है। ये भद्रकाली, शमशान काली, मरघट काली, इनका स्वरूप है। अगर उग्र स्वरूप की आप पूजा घर में करते हैं तो घर में उग्रता ही आएगी।
माँ के शांत स्वरूप की सेवा करिए, माँ को सोम रूप से पूजिए। और फिर बात करें माता काली। माता काली को कुछ लोगों ने माता काली के नाम से बहुत ही ज़्यादा जो है फ़ेमस कर रखा है, उल्टा सीधा बोल करके कई प्रचंड देवी है, उग्र देवी है, शमशान की देवी के अघोर ये ये वो। तो ये लोगों की मन, मन की अपनी अपनी मंशा है। जब माता काली जब माँ आगे लगा दिया तो समझिए माँ तो माँ होती है, वो अपने बच्चों की हर हाल में रक्षा करती है। क्या माँ कभी अपने बच्चों का गलत करेगी? नहीं करेगी। माँ झोलियाँ भरती है, माँ भंडारे भरती है, जिसने माँ की झोली पकड़ ली तो समझ लो माँ ने उसकी झोली भर दी। तो माँ को आप माँ रूप में पूजिए, माँ कभी आपको चोट नहीं पहुंचाएगी, कभी आपकी जो है आपके साथ में कुछ गलत नहीं होने देगी। लेकिन वही बात करें, जब आप घर के अंदर माँ को जो तामसिक भोग देंगे, माँ को उल्टी सीधी प्रतिमाओं का जो है आप उल्टा सीधा भोग दे देंगे, फिर दूसरी बात, जब तस्वीर में माँ को पूज रहे हैं ना तो वो भोग माँ नहीं ले रही। फिर वो उल्टी सीधी कोई नेगेटिव ऊर्जाएँ होती है, वो भोग ले लेती हैं और वो माँ सिद्ध हो जाती हैं, फिर वो आपके साथ में गलत करती हैं। इसी कारण से आप माँ की सेवा में अचूक गलतियों का अपने जीवन में शामिल कर लेते हैं। ऐसी अचूक गलतियों को जीवन में ना शामिल करें जिसके लिए आपको आगे जाकर दिक्कतों का सामना करना पड़े। माँ के सोम रूप की पूजिए, प्रतिमा में पूजिए, तस्वीर में मत पूजिएगा और दस हज़ार दस भुजाओं वाली प्रतिमा को आपको नहीं पूजना है। दूसरी बात कि जब माँ की शक्ति, माँ की ऊर्जा किसी बच्चे के साथ आती है, जब कोई माँ की सेवा करने लगता है तो उसके अंदर माँ का स्वरूप आ जाता है है ना? उसका रहना, उसका खाना पीना, उसका रहन सहन, उसकी एक्टिविटीज़ सब माँ की तरह ही होती है। बात कुछ लोग तो जैसे कि कोई जेंट्स अगर माँ की सेवा कर रहे हैं ना तो आप देखते हैं उनके साथ में भी उनको अलग अलग जो है, उनके बोलने का तरीका, उनके चलने का ढंग अलग हो जाता है। तो कुछ लोग उनकी देख करके हँसी बनाते हैं। ये हँसी बनाने का कारण नहीं है, ये होता है कि उनके साथ में सचमुच माँ की ऊर्जा चल रही है। नॉर्मल कोई व्यक्ति क्यों ना माँ की तरह चलने लगे, क्यों माँ की, क्यों ऐसा ना रहने? एक व्यक्ति अपने जीवन में जेंट्स की बात कर रही हूँ मैं यहाँ पर, वो नॉर्मल रह रहे हैं, लेकिन फिर जहाँ वो माँ की सेवा करने लगे और माँ के गुण उनके अंदर आने लगते हैं तो उनकी हर चीजें में चेंजेस आने लगते हैं, तो लोग उसकी हँसी करने लगते हैं। हँसी नहीं करनी चाहिए कभी किसी की भी, क्योंकि उसके अंदर माँ का तत्व आ रहा है, माँ की ऊर्जा आ रही है, उसका स्वरूप जो है सेम माँ की तरह होता जा रहा है, क्योंकि माँ की तरह ही वो चलने ढलने माँ का ही उनके अंदर रंग रूप आ जाता है। तो वो माँ का स्वरूप है, इसलिए उनके साथ में ऐसी एक्टिविटीज होती है। उसके साथ साथ उनके साथ में क्या होता है, उनको गलत बातों पर बिल्कुल भी आ, जो है सहन नहीं कर सकते हैं, गलत बातों पर उनको क्रोध आ जाता है, झूठ बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं, वो किसी के साथ अत्याचार होता हुआ नहीं देख सकते हैं। दूसरी चीज, जब भी उनके साथ में अगर माता की कोई शक्ति चल रही है तो भाई उनका जो स्वरूप है वो माँ की तरह ही हो जाता है। उनकी चाल ढाल, बोलने का तरीका, छोटी छोटी बातों पर उनको गुस्सा आ जाता है, प्रचंड क्रोध आ जाता है। वो क्यों आ जाता है? वो माँ के कारण आता है। जो माँ उनके साथ रह रही है तो माँ माँ है, माँ प्रचंड देवी है, ये सत्य है, लेकिन प्रचंडता तांत्रिक लोगों के लिए है जो माँ को तंत्र में चलाते हैं, जो गृहस्थ जीवन में माँ को पूज रहे हैं उनके लिए माँ स्वरूप है। लेकिन फिर भी जिनके साथ माता काली चल रही हैं, उनके साथ कोई गलत करता है तो उनका प्रचंड रूप सामने आता ही आता है। तो इस चीज़ के इस चीज़ में कोई दो राय नहीं है कि जिसके साथ में माँ की शक्ति चल रही है, उसके साथ में कोई गलत कर सकता है। नहीं, मेरा ये अपना खुद का अनुभव है, ये मेरे अपने जो मैंने अपने जीवन चक्र में देखा हुआ है, वो मैं आपको बता रही हूँ कि जिसके साथ माँ की शक्ति चल रही है, उसके साथ कोई गलत नहीं कर सकता। आज आप गलत करोगे, वापस लौटकर आपको ही वो मिलना है। तो इसीलिए माँ के भक्तों के साथ कभी भी जो है छेड़छाड़ करने की कोशिश ना करें। और जो भी मेरे माँ के भक्त आज मेरी वीडियो देख रहे हैं तो बिल्कुल बेफिक्र हो जाइए। अगर आपके साथ आज परीक्षा के रूप में कुछ गलत हो भी रहा है तो वो गलत नहीं हो रहा, वो बिल्कुल सही हो रहा है। आपकी नज़र में गलत है, लेकिन माँ भगवती की नज़र में सही है। माँ आपको पहचान करा ली है, अलग अलग रूपों की पहचान करा रही है। जो मुखौटे आपके ऊपर, आपके सामने जो चल रहे हैं, उन मुखौटों को हटा रही है। तो इसलिए माँ को कभी गलत ना कहिएगा। पूजा कर रहे हैं, सेवा कर रहे हैं, लेकिन हमारे साथ ऐसा हो रहा है, हम तो माँ की सेवा करने के बाद में और परेशान हो गए, ऐसा कभी ना होइएगा, क्योंकि माँ आपके सामने से मुखौटे हटा रही है। तो इन मुखौटों को आगे आपको बहुत जरूरतें पड़ने वाली हैं, इसीलिए माँ ये परीक्षा के दौरान इन मुखौटों को हटा रही है। तो आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक ज़रूर कर दीजिए, आगे शेयर कर दीजिए माँ के भक्तों को, ताकि उनको भी ये जानकारी प्राप्त हो सके। तो मिलती हूँ ऐसी ही नेक्स्ट वीडियो में और अधिक जानकारी के साथ, आप सभी के प्रश्नों के उत्तर के साथ। तब तक के लिए सभी को जय माँ काली, हर हर महादेव।